नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। इस वक्त मौजूद है हम Jitanram Manjhi के आवास पर और Bihar सरकार के मत्स्य विभाग के मंत्री Mukesh Sahani यहाँ पहुंचे हैं। तस्वीरें देखिए किस तरीके से Bihar सरकार के मंत्री Mukesh Sahani जो हैं वो यहाँ पहुंचे हैं Jitanram Manjhi के आवास पर। इससे पहले Jitanram Manjhi बाहर निकले हुए थे, उससे पहले Jitanram Manjhi पहले आवास पर पहुंचे हैं और उसके बाद Mukesh Sahani मिलने के लिए पहुंचे हैं। खबरें निकलकर सामने आ रही है कि लंबे समय के बाद जिस तरीके से Bihar की सियासत में लगातार बयानबाजियों का सिलसिला एक तरफ Jitanram Manjhi की तरफ से चल रहा है, वहीं ब्राह्मण समाज को जिस तरीके से Jitanram Manjhi ने बयान दिया उसके बाद Mukesh Sahani भी लगातार उन्होंने कहा दिया है कि सरकार गिरा देंगे, इस तरह की बातें उन्होंने कह दी है Mukesh Sahani ने। अब Jitanram Manjhi से मुलाकात करने आए हैं तो इस पर एक सवाल खड़ा होता है कि आखिरकार एक तरफ Jitanram Manjhi जिस तरह की बयानबाजियां कर रहे हैं और दूसरी तरफ Mukesh Sahani ने भी जिस तरीके से यूपी में जो है योगी सरकार के खिलाफ जो है मोर्चा खोले हुए हैं वहाँ, और उसको लेकर उन्होंने कहा है कि हम सरकार गिरा देंगे। एक तरफ जहां कहा जाए कि Jitanram Manjhi और Mukesh Sahani दोनों के बदौलत Bihar की सरकार चल रही है और ये दोनों पार्टियां जो छोटी-छोटी पार्टियां हैं, वीआईपी और हम, दोनों मिलकर ही सरकार चला रही है। और देखिए ये Jitanram Manjhi का आवास है, यहाँ पर Mukesh Sahani पहुँचे हैं जो कि Bihar सरकार में मत्स्य विभाग के मंत्री हैं उन, और साथ ही साथ Jitanram Manjhi का ये आवास है और तस्वीरें आप देख रहे हैं। हालांकि Mukesh Sahani से जब हमने सवाल किया कि Jitanram Manjhi के आवास पर आपने पहुंच, पहुंचे, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर जवाब नहीं दिया है, बस हाथ हिलाया है। साथ तस्वीरें जो आप देख रहे होंगे अपने स्क्रीन के ऊपर, वो साफ तौर पर पता चल रहा होगा किस तरीके से जो मंत्री जी हैं वो अंदर गए हैं। लेकिन आपको बता दें कि उन्होंने सवाल के जवाब नहीं दिए हैं, लेकिन कयासों के ढेर पर कई तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। जिस तरीके से Mukesh Sahani ने कहा है कि हम सरकार गिरा देंगे, वहीं Jitanram Manjhi का जो तेवर है वो तल्ख है, लगातार इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। एक तरफ जहां बीजेपी की बात करें तो बीजेपी भी कहीं ना कहीं Jitanram Manjhi पर सवाल खड़े कर रही है। देखने वाली बात यह है कि आखिरकार Bihar की सियासत में चल क्या रहा है, किसी को समझ में आ नहीं रहा है। लेकिन जिस तरीके से Mukesh Sahani यूपी में योगी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं, उन्होंने कहा है सरकार गिरा देंगे। Jitanram Manjhi लगातार जो है वो तल्ख तेवर अपनाए हुए हैं, बयानबाजियों का सिलसिला उनका भी जारी है। और ऐसे में दोनों छोटी-छोटी जो पार्टियां हैं जिसके दम पर सरकार चल रही है, क्या वो दोनों पार्टियां आपस में मिलकर कोई बड़ा खेल करेगी? क्या Bihar में सरकार गिर जाएगी? ये सवाल खड़ा होता है, क्योंकि जिस तरीके से Mukesh Sahani ने कहा है कि हम सरकार गिरा देंगे और Jitanram Manjhi का जो बयान चल रहा है इन दिनों, इससे कयास लगाया जा सकता है कि आखिरकार दोनों पार्टियां चाहती क्या है, क्या मांगे हैं। एमएलसी का चुनाव होने वाला है, क्या इस तरह की मांग को लेकर भी इस तरह के रुख अपनाए हुए कई ऐसे सवाल लोगों के मन में खड़े हैं। लेकिन फिलहाल की जो अपडेट है हमारे पास, आपको बता रहे हैं कि Mukesh Sahani और Jitanram Manjhi अंदर पहुंचे हैं, दोनों मुलाकात कर रहे हैं। फिलहाल जो तस्वीरें थी वो हमने आप तक पहुंचाई है कि किस तरीके से Jitanram Manjhi और Mukesh Sahani, Jitanram Manjhi पहले पहुंचे, उसके बाद Mukesh Sahani पीछे से आए हैं। देखना ये होगा कि आखिरकार अंदर में क्या कुछ बातचीत होती है, लेकिन फिलहाल सवाल यही है कि आखिरकार Bihar की सियासत में चल क्या रहा है। देखना होगा कि आखिरकार जब बैठक खत्म होती है, जब निकलते हैं मिलकर, तो देखते हैं कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। News4Nation के साथ नमस्कार।